मैं अशोक कुमार, स्वागत है आपका True Media चैनल में। हिजाब को लेकर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है, लेकिन फैसला दोनों जजों का अलग अलग है। ऐसे में हिजाब पर फैसला बड़ी बेंच करेगी। जस्टिस हेमंत गुप्ता और सुधांशु धुलिया अलग अलग राय सामने आई है। जस्टिस गुप्ता ने कहा कि हमारी राय अलग अलग है। जस्टिस गुप्ता ने कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा। वहीं दूसरे जज सुधांशु धुलिया ने कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले को खारिज कर दिया। जिस वक्त यह फैसला आया उस वक्त कोर्ट रूम खचाखच भरा था। कर्नाटक हाई कोर्ट ने 15 मार्च को राज्य में उडुपी में government pre university girls college के मुस्लिम छात्राओं के एक क्लास के अंदर हिजाब पहनने की अनुमति देने की वाली याचिका खारिज कर दिया था। हाई कोर्ट ने कहा था कि हिजाब पहनना इस्लाम में आवश्यक धार्मिक प्रथा का हिस्सा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की ओर से फिलहाल जो फैसला आया है उसके अनुसार बड़ी बेंच इस पर फैसला करेगी। तीन जजों की बेंच होगी या पांच जजों की बेंच, इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की ओर से किया जाएगा। वहीं अभी जो फैसला आया है उसके अनुसार कर्नाटक हाई कोर्ट का फैसला अभी लागू रहेगा। कर्नाटक हाई कोर्ट ने माना था कि हिजाब इस्लाम धर्म में अनिवार्य धार्मिक प्रथा का हिस्सा नहीं है। हाई कोर्ट ने इसी फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। इसके पक्ष और विपक्ष में कई दलीलें दी गई। इस पर लगातार सुनवाई हुई। याचिकाकर्ताओं की ओर से सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल, सलमान खुर्शीद, देवदत्त कामत, राजीव धवन समेत कई वकीलों की ओर से दलील पेश की गई थी। हिजाब के पक्ष में जो दलील दी गई उसमें से कहा गया कि आज़ादी के 75 साल बाद राज्य सरकार ने हिजाब पर प्रतिबंध क्यों लगाया, इसकी क्या ज़रूरत थी। यह दिखाने के लिए रिकॉर्ड में भी कुछ नहीं पेश किया गया कि सर्कुलर किसी जाति या उचित कारण या किसी औचित्य पर आधारित था। वहीं सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने अपनी दलील में कहा कि पीएफआई ने स्कूल कॉलेज की मुस्लिम छात्राओं को हिजाब पहनने को उकसाया है। राज्य सरकार ने हिजाब प्रतिबंध विवाद में किसी भी धार्मिक पहलू को नहीं छुआ है और यह प्रतिबंध केवल क्लास तक ही सीमित है। हिजाब विवाद पर आए इस कोर्ट के फैसले पर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।